नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Nandu jaat ck चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक पैसे के होल वाले तांबे वाले इन सिक्कों के बारे में। इन सिक्कों को 1943 से उन्नीस तक जारी किया गया था। कॉपर वाले इस सिक्के कितनी वैल्यू दे सकते हैं, ये आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर आपके पास में भी एक पैसे के तांबे वाले सिक्के पड़े हुए हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आपके पास पड़ा हुआ तांबे वाला होल वाला एक पैसे का सिक्का आपको कितनी वैल्यू दे सकता है और आप उसको कैसे पहचान सकते हैं। जो रेयर सिक्का होता है उसकी क्या पहचान होती है और कॉमन सिक्का होता है उसकी क्या पहचान होती है। ये सिक्के भारत के अलावा विदेशी मिंटों से भी जारी किए गए थे। तो चलो जानते हैं कौन सी मिंट का सिक्का कितनी वैल्यू दे सकता है। लेकिन गाइस, इस वीडियो में और आगे बढ़े उससे पहले इस वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस जरूर कर लें। तो चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को।
तो दोस्तों, जब भी आप कोई कीमती सिक्का निकालो तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपके पास पड़ा हुआ सिक्का कौन सी मिंट का है, कौन सी ईयर का है। इसके लिए आपको उस सिक्के की कॉमन सिक्के की जानकारी होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं इस कॉमन सिक्के के बारे में। कॉमन सिक्के की डिटेल क्या है, इसके लिए आपको सबसे पहले इन सिक्कों की ईयर समझ लेनी चाहिए। इन सिक्कों को 1943 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक जारी किया जाता है, चार अलग-अलग मिनटों में। और ये सिक्के 1946 में आपको देखने को नहीं मिलेंगे। जो चार मिनट है, सबसे पहले मैं आप चार मिनटों के नाम बता देता हूँ। कोलकाता, मुंबई, प्रिटोरिया और लाहौर की मिंट। ये चार मिनट है, इनके मिंट मार्क भी बता देता हूँ। मुंबई का डायमंड का मिंट मार्क देखने को मिलेगा, लाहौर का एल का मिंट मार्क देखने को मिलेगा, प्रिटोरिया का एक राउंड डॉट मिंट मार्क देखने को मिलेगा और कोलकाता मिंट के सिक्के में आपको ईयर के नीचे कोई भी मिंट मार्क देखने को नहीं मिलेगा। और अगर बात करें इन सिक्कों के मेटल की, तो ये ब्रॉन्ज मेटल में जारी किए जाते हैं। 22 mm की साइज होती है, 2 ग्राम वजन होता है, थिकनेस होता है एक एम एम का, शेप राउंड होता है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। सिक्के का अगर रिवर्स भाग देखते हैं तो ऊपर की साइड में क्राउन का चित्र बना हुआ होता है, एक साइड इंडिया इंग्लिश में, दूसरी साइड वन पाइस इंग्लिश में देखने को मिलता है और नीचे में एक पैसा हिंदी में लिखा हुआ है और उसके नीचे सिक्के का ईयर मेंशन किया गया है। इस सिक्के का है 1943 और उसके नीचे एक डायमंड का मिंट मार्क बना हुआ है, मतलब ये मुंबई की मिंट से जारी किया जाता है। इन सिक्कों का ओवर भाग है वो आपको सेम ही देखने को मिलेगा। सभी सिक्कों में आपको ओवर भाग सेम देखने को मिलता है, जिसमें एक फ्लावर की शानदार सी डिजाइन बनी हुई देखने को मिलेगी आपको। ये थी ब्रिटिश इंडिया के राज में जारी किया गया 1943 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक के एक पैसे की कॉमन सिक्के की जानकारी। अब बात कर लेते हैं कि ये सिक्के आपको वैल्यू कितनी दे सकते हैं, कौन से ईयर का सिक्का कितनी वैल्यू दे सकता है। तो अगर आपके पास में उन्नीस सौ तैंतालीस का सिक्का होता है कोई भी मिंट का, तो वो सिक्का आपको वैल्यू दे सकता है ओनली बीस रुपये। उसके बाद में उन्नीस सौ चौवालीस का सिक्का आता है। उन्नीस सौ चौवालीस का अगर आपके पास में लाहौर मिंट का सिक्का होता है।
तो ये सिक्का आपको यूएनसी कंडीशन में तीन सौ रुपये तक दे सकता है। और अगर आपका सिक्का होता है फाइन या एक्स्ट्रा फाइन में, तब भी आपको सौ रुपये से डेढ़ सौ रुपये तक की वैल्यू दे सकता है। और अगर आपके पास में 1944 का कोलकाता मिंट का सिक्का होता है, जिसमें आपको उन्नीस के नीचे कोई भी मिंट मार्क नहीं देखने को मिलता है, तो वो सिक्का होता है रेयर, मतलब उस एक सिक्के के बदले में आपको यूएनसी कंडीशन में मिल सकते हैं एक हज़ार रुपये। और अगर आपका सिक्का यूएनसी नहीं होता है तो फिर उसके हिसाब से उसकी वैल्यू तय की जा सकती है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सिक्के की तरफ। अगर आपके पास में 1945 का लाहौर मिंट का सिक्का होता है तब भी आपको मिल सकते हैं तीन सौ रुपये यूएनसी कंडीशन में। और अगर आपका सिक्का फाइन या वेरी फाइन कंडीशन में होता है तब आपको सौ रुपये मिल सकते हैं, और एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन का सिक्का होता है तब आपको दो सौ रुपये मिल सकते हैं। तो गाइज अब बात कर लेते हैं लास्ट सिक्के के बारे में, जिसको जारी किया जाता है 1947 में। 1947 में जितने भी सिक्के जारी किए जाते हैं सभी के सभी सिक्के आते हैं कॉमन की कैटेगरी में। और अगर कीमत की बात करें तो ये सिक्के आपको दे सकते हैं पाँच रुपये से लेकर बीस रुपये तक। यूएनसी कंडीशन का सिक्का आपको बीस रुपये में मिल जाएगा। तो अब आपको पता चल गया होगा आपके पास पड़ा हुआ एक पैसे का होल वाला सिक्का आपको कितनी वैल्यू दे सकता है, कौन सी ईयर का कौन सी मिनट का सिक्का कितनी वैल्यू दे सकता है। वीडियो देखकर आप लोग अच्छे से समझ चुके होंगे। तो गाइज आप लोगों ने कौन-कौन से सिक्के रखे हुए हैं नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, और इसके साथ में इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और साथ में ही बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलना, और ये वीडियो अपने दोस्त और फैमिली के साथ में शेयर ज़रूर कर देना। और हाँ, अगर आपके पास कोई भी यूनिक सिक्का या नोट है और आपको नहीं पता है कि उसकी वैल्यू क्या है तो आप हैशटैग एन जी सी लगाकर बिंदास पूछ सकते हैं। तो गाइज आज की इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। तब तक इस वीडियो को देखते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए।